My dear students, once again I welcome to all of you in Dr. S. Chandra Online Classes for Education. मेरे प्रिय विद्यार्थियों, मैं आप सभी लोगों का एक बार फिर से Dr. S. Chandra Online Classes for Education में स्वागत करता हूं। आप सभी का हार्दिक स्वागत है, हार्दिक अभिनंदन है। प्रिय विद्यार्थियों, राष्ट्रगौरव, पर्यावरण एवं मानवाधिकार अध्ययन से संबंधित जो आपका अनिवार्य प्रश्न-पत्र है, उस प्रश्न पत्र में जो प्रश्न आते हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस, उसका अभ्यास हम सभी लोग कर रहे हैं। पिछले वीडियोज में, पिछली कक्षाओं में हम लोग अभी तक 220 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस का अभ्यास कर चुके हैं और उसी सीरीज में, उसी श्रृंखला में आज के इस क्लास में हम सभी लोग अन्य 20 महत्वपूर्ण प्रश्नों का अभ्यास करेंगे। आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। आज के लिए पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, क्वेश्चन नंबर 221, प्रश्न संख्या 221। प्रश्न कहता है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत कोई नागरिक मौलिक अधिकार के हनन होने पर सीधे सर्वोच्च न्यायालय में अपील कर सकता है। ध्यान दीजिए, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत या तहत कोई भी नागरिक यदि उसके मौलिक अधिकारों का हनन होता है तो सीधे सुप्रीम कोर्ट या सर्वोच्च न्यायालय में अपील कर सकता है। और आपके ऑप्शंस हैं ए अनुच्छेद 32 या आर्टिकल 32, बी अनुच्छेद 21 या आर्टिकल 21, सी अनुच्छेद 18 या आर्टिकल 18 एंड डी अनुच्छेद 29 या अनुच्छेद 29। तो डियर स्टूडेंट्स, इसका प्रावधान किस अनुच्छेद में है? 21 नहीं, 29 नहीं, 18 नहीं, बल्कि आर्टिकल 32 या अनुच्छेद 32 में यह प्रावधान है कि यदि उसके, अ, उसके मौलिक अधिकारों का हनन होता है किसी भी नागरिक के, तो वो सीधे सर्वोच्च न्यायालय में अपील कर सकता है। So here the option number A means A विकल्प जो है वो सही है। अनुच्छेद 32, अनुच्छेद 32 या अनुच्छेद 32 एक मौलिक अधिकार है जो भारत के प्रत्येक नागरिक को संविधान द्वारा मान्यता प्राप्त है। अन्य मौलिक अधिकारों को लागू कराने के लिए सर्वोच्च न्यायालय के समक्ष याचिका दायर करने का यह अधिकार जो है उन्हें अधिकार देता है। तो अनुच्छेद 32 क्या है? एक ऐसा अधिकार है, एक ऐसा मौलिक अधिकार है जो नागरिकों को अन्य म-, मौलिक अधिकारों को लागू कराने के लिए सर्वोच्च न्यायालय के समक्ष याचिका दायर करने का अधिकार देता है या प्रदान करता है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर 222, प्रश्न संख्या 222, संविधान के किस अनुच्छेद में समानता का अधिकार दिया गया है? समानता का अधिकार या राइट्स ऑफ इक्वलिटी जो है या राइट्स ऑफ इक्विटी जो है किस आर्टिकल्स में दिए गए हैं? और आपके ऑप्शंस हैं ए अनुच्छेद 12, बी अनुच्छेद 13, सी अनुच्छेद 14 या डी आर्टिकल 15 या अनुच्छेद 15। तो डियर स्टूडेंट्स, जो समानता का अधिकार है वो किसमें है? 12 नहीं, 13 नहीं, 15 नहीं, बल्कि आर्टिकल 14 या अनुच्छेद 14 में समानता का अधिकार दिया गया है। So here the C option is the right option, article 14 या अनुच्छेद 14। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 14 जो है या 14 जो है वह विधि के समक्ष समता के अधिकार विधि के समक्ष समता का अधिकार प्रदान करता है। जन्म या विचार या संप्रदाय के आधार पर किसी भी व्यक्ति का कोई विशेषाधिकार नहीं होगा तथा देश का सामान्य कानून सभी वर्ग के लोगों पर समान रूप से लगाया जाएगा। अर्थात जो देश के कानून हैं उसकी नज़र में सभी वर्ग, सभी लोग, सभी नागरिक क्या हैं? समान हैं। सभी वर्ग के लोगों पर समान रूप से वे कानून लगाया जाएगा। यह जो है आर्टिकल 14 में है, या जो समता का अधिकार है, समानता का अधिकार है, वो किसमें है? आर्टिकल 14 या अनुच्छेद 14 के अंतर्गत आता है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, प्रश्न संख्या 223। प्रश्न है कि मानव अधिकारों की सार्वभौम घोषणा की गई है, कब की गई थी? आपके ऑप्शन है ए 1946 में, बी 1947 में, सी 1948 में या डी 1950 में, 1946 में, 47 में, 48 में या 50 में। तो प्रिय विद्यार्थियों, मानव अधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा कब की गई थी? 46 नहीं, 47 नहीं, 50 नहीं, बल्कि 1948 या 1948 में की गई थी। So here the C option is the right option, 1948। संयुक्त राष्ट्र संघ ने 10 दिसंबर 1948 को मानव अधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा को अंगीकार किया था। तो 10 दिसंबर 1948 या 10 दिसंबर 1948 को आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, प्रश्न संख्या 224। प्रश्न है कि किस वर्ष को मानवाधिकारों का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया गया था? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और आपके विकल्प हैं ए 1968, बी 1970, सी 1972 एंड डी 1995, अर्थात 1968, 1970, 1972 या 1995। तो फिर विद्यार्थियों, किस वर्ष को मानवाधिकारों का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया गया था? 70 नहीं, 95 नहीं, 72 नहीं, 1968 या 1968 जो वर्ष था इसको मानवाधिकारों का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया गया था। So here the A option is the right option, 1968। विश्व भर में मानवाधिकारों की स्थिति की ओर ध्यान आकर्षित करने के प्रमुख लक्ष्य के साथ यूनेस्को द्वारा 1968 को अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार वर्ष घोषित किया गया था। इस तरह से यहाँ पे ए ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, प्रश्न संख्या 225। प्रश्न कहता है कि शिक्षा का अधिकार किस अनुच्छेद में वर्णित है? प्रिय विद्यार्थियों, यह प्रश्न अक्सर पूछा जाता है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी पूछे जाते हैं और आपके पेपर में भी पूछे जाते हैं। और आपके ऑप्शन हैं ए आर्टिकल 21 ए या अनुच्छेद 21 अ या क, इक्कीस अ या क, बी है अनुच्छेद 20, सी है अनुच्छेद 22 और डी है अनुच्छेद 23 में। तो शिक्षा का अधिकार किस अनुच्छेद में वर्णित है? 20 नहीं, 23 नहीं, 22 बल्कि आर्टिकल 21 ए या अनुच्छेद 21 ए में वर्णित है। So here the A option is the right option. Dear students, Tapas Majumdar समिति, नाम याद रखिए, तपस मजूमदार समिति 1999 ने अनुच्छेद 21 ए को शामिल करने की अनुशंसा की थी। वर्ष 2002 में 86th अमेंडमेंट या छियासीवें संवैधानिक संशोधन से शिक्षा के अधिकार को संविधान के भाग तीन में एक मौलिक अधिकार के तहत शामिल किया गया या सम्मिलित किया गया। तो आर्टिकल 21 ए किस समिति पे? तपस मजूमदार समिति 1999 के अनुशंसा पे जो इसको सम्मिलित किया गया। 2002 में किया गया। 86th अमेंडमेंट या छियासीवें संविधान संशोधन के द्वारा संविधान के भाग तीन में एक मौलिक अधिकार के रूप में शिक्षा के अधिकार को सम्मिलित किया गया। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, प्रश्न संख्या 226 या क्वेश्चन नंबर 226। प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण का प्रावधान किया गया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपके ऑप्शंस हैं ए आर्टिकल 26 में या अनुच्छेद 26 में, अनुच्छेद 27 में, अनुच्छेद 28 में, अनुच्छेद 29 में, आर्टिकल 26, 27, 28 और आर्टिकल 29 में। तो डियर स्टूडेंट्स, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण का प्रावधान है? तो अल्पसंख्यक के वर्गों के हितों का संरक्षण का जो प्रावधान है वो 26 नहीं, 28 नहीं, 27 नहीं, बल्कि किसमें है? आर्टिकल 29 में है, अनुच्छेद 29 में है। So here the D option is the right option, अनुच्छेद 29 या आर्टिकल 29। अनुच्छेद ट्वेंटी, उनतीस जो है वह अल्पसंख्यक वर्गों के हितों के संरक्षण से संबंधित है और कहता है कि भारत के किसी भाग के निवासी नागरिकों के किसी अनुभाग को जिसकी अपनी विशेष भाषा है, लिपि है या संस्कृत है, उसे बनाए रखने का अधिकार होगा। तो इस तरह से अनुच्छेद 29 क्या है? अल्पसंख्यक वर्ग के हितों का संरक्षण करता है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, प्रश्न संख्या 227। प्रश्न है कि भाखड़ा नांगल बांध परियोजना कहां पर स्थित है? और आपके विकल्प हैं ए उत्तर प्रदेश में, बी झारखंड में, सी हिमाचल प्रदेश में या डी उत्तराखंड में। तो प्रिय विद्यार्थियों, जो भाखड़ा नांगल बांध परियोजना है वो कहां पर स्थित है? उत्तर प्रदेश नहीं, झारखंड नहीं, उत्तराखंड नहीं, बल्कि कहां पर है? हिमाचल प्रदेश में स्थित है। So here the C option is the right option. Bhakra Nangal बांध हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर जिले में सतलुज नदी पर बनाया गया। तो एक दूसरा प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है कि किस नदी पर बनाया गया है? तो सतलुज नदी पर बनाया गया है। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या 228, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में लोक नियोजन के विषय में अवसर की समानता का प्रावधान किया गया है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। प्रश्न है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में लोक नियोजन के विषय में अवसर की समानता का प्रावधान किया गया है? आपके विकल्प हैं आर्टिकल 15, आर्टिकल 20, आर्टिकल 14 एंड आर्टिकल 16, अर्थात अनुच्छेद 15 में, अनुच्छेद 20 में, अनुच्छेद 14 में या अनुच्छेद 16 में। तो प्रिय विद्यार्थियों, लोक नियोजन के विषय में अवसर की समानता का जो प्रावधान है किसमें है? 15, 14 में नहीं है, 20 में बल्कि किसमें है? आर्टिकल 16 में, अनुच्छेद 16 में है। So here the D option is the right option. अनुच्छेद 16 जो है, आर्टिकल 16 जो है वह लोक सेवाओं में अवसर की समानता की बात करता है। लोक सेवाओं में अर्थात जो गवर्नमेंट सर्विसेज हैं उसमें अवसर की समानता की बात अनुच्छेद 16 करता है। राज्य के अधीन किसी पद पर नियोजन या नियुक्ति से संबंधित विषयों में नागरिकों के लिए अवसर की समानता भारत के संविधान का अनुच्छेद 16 निर्धारित करता है। सो here the article 16 है, अनुच्छेद 16 जो है इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, प्रश्न संख्या 229 या क्वेश्चन नंबर 229। प्रश्न कहता है कि कौन सा अधिकार मौलिक अधिकार नहीं है, कौन सा अधिकार फंडामेंटल राइट नहीं है। और आपके ऑप्शंस हैं ए शोषण के विरुद्ध अधिकार, बी संपत्ति का अधिकार, सी धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार और डी है संवैधानिक उपचारों का अधिकार। तो डियर स्टूडेंट्स, जो मौलिक अधिकार नहीं है, पहले हम देख लेते हैं कि मौलिक अधिकार है कौन कौन सा। तो शोषण के विरुद्ध अधिकार जो है यह मौलिक अधिकार है, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार जो यह भी एक मौलिक अधिकार और संवैधानिक उपचारों का अधिकार भी है। तो यहाँ पे जो बी ऑप्शन है संपत्ति का अधिकार, यह मौलिक अधिकार नहीं बल्कि यह क्या है, एक कानूनी अधिकार है। So here the B option is the right option. मूल संविधान में कुल 7 मौलिक अधिकार दिए गए थे, लेकिन 44 अमेंडमेंट जो हुआ 44वां संविधान संशोधन के द्वारा संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकारों की सूची से हटा दिया गया और इसको अनुच्छेद 301 के अंतर्गत एक कानूनी अधिकार के रूप में रखा गया, जिसके बाद से हमारे पास कुल कितने अधिकार हैं, मूल अधिकार हैं, 6 मूल अधिकार बचते हैं और संपत्ति का जो अधिकार है वो क्या हो जाता है, कानूनी अधिकार हो जाता है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, प्रश्न संख्या 230, 230। प्रश्न कहता है कि महिलाओं से संबंधित चतुर्थ विश्व सम्मेलन 1995 कहाँ हुआ था? और आपके विकल्प हैं ए बीजिंग में, बी लंदन में, सी जिनेवा में और डी हेग में। तो डियर स्टूडेंट्स, महिलाओं से संबंधित चतुर्थ विश्व सम्मेलन 1995, 1995 कहाँ हुआ? जिनेवा नहीं, लंदन नहीं, हेग नहीं, बल्कि बीजिंग में हुआ था, चाइना के बीजिंग में हुआ था। So here the A option is the right option. सितंबर 1995 में, सितंबर 1995 में चीन की राजधानी बीजिंग में संयुक्त राष्ट्र संघ के तत्वाधान में चतुर्थ विश्व महिला सम्मेलन आयोजित किया गया था। इस सम्मेलन में संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा महिला अधिकारों पर बीजिंग घोषणा पत्र को भी अपनाया गया था। तो कहां पर हुआ था चतुर्थ विश्व सम्मेलन 1995? चीन के, चीन की जो राजधानी है बीजिंग, वहां पर हुआ था। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, प्रश्न संख्या 231, 231। प्रश्न कहता है कि भारत में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, अधिकांशतः पूछे जाते हैं और आपके ऑप्शंस हैं ए प्रधानमंत्री करता है, बी राष्ट्रपति करता है, सी राज्यपाल करता है या डी भारत के मुख्य न्यायाधीश करते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, भारत में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों की नियुक्ति भारत का मुख्य न्यायाधीश, जो न्यायाधीश होते हैं वो नहीं करते हैं, प्रधानमंत्री नहीं करते, राज्यपाल नहीं करते, बल्कि कौन करता है? राष्ट्रपति के पास ये अधिकार है, राष्ट्रपति करते हैं। So here the B option is the right option, राष्ट्रपति और प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे की धारा चार के अनुसार राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा अपने हस्ताक्षर और मुद्रा सहित अधिपत्र द्वारा की जाती है। तो इस तरह से राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया या राष्ट्रपति करते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, प्रश्न संख्या दो सौ बत्तीस। प्रश्न है कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष व सदस्यों का जो कार्यकाल होता है वो कितने दिन का होता है? कार्यकाल इनका कितने दिन का होता है, उसकी ड्यूरेशंस क्या है? और आपके ऑप्शंस हैं ए पांच वर्ष या सत्तर वर्ष, बी है तीन वर्ष या पैंसठ वर्ष, सी है पांच वर्ष या पैंसठ वर्ष और डी है तीन वर्ष या सत्तर वर्ष। ध्यान दीजिए प्रश्न क्या है, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के जो अध्यक्ष होते हैं और जो सदस्य होते हैं उनका कार्यकाल कितने दिन का होता है? तो कितने दिन का होता है? पांच वर्ष या सत्तर वर्ष नहीं है, तीन वर्ष या पैंसठ वर्ष नहीं है, पांच वर्ष या पैंसठ वर्ष नहीं, बल्कि क्या है, तीन वर्ष या सत्तर वर्ष है। So here the D option is the right option. राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों का कार्यकाल जो होता है वह तीन वर्ष या सत्तर वर्ष होता है, इसमें से जो भी पहले हो। पहले को होने का मतलब अभिप्राय यह है कि यह तीन वर्ष पहले बीत जाता है तो कार्यकाल समाप्त हो जाएगा, यदि उनकी उम्र जो है, उनकी आयु जो है पहले सत्तर हो जाती है है तो उनका जो है कार्यकाल वहीं पर समाप्त माना जाएगा। तो इस तरह इस तरह से राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों का कार्यकाल तीन वर्ष या सत्तर वर्ष जो भी पहले पूर्ण हो जाए वह होता है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, प्रश्न संख्या दो सौ तैंतीस, टू हंड्रेड थर्टी थ्री। प्रश्न है, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन हैं? वर्तमान समय में, इस समय में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन है, यह प्रश्न है। और आपके विकल्प हैं ए न्यायमूर्ति अरुण कुमार मिश्रा, बी है न्यायमूर्ति रंगनाथ मिश्रा, सी है न्यायमूर्ति सिरियक जोसेफ एंड डी है न्यायमूर्ति एच एल दत्तू। तो डियर स्टूडेंट्स, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के जो वर्तमान अध्यक्ष हैं इस समय हैं वो कौन है? रंगनाथ मिश्रा नहीं, दत्तू नहीं, जोसेफ नहीं, बल्कि न्यायमूर्ति अरुण कुमार मिश्रा जी जो है इस समय राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के वर्तमान अध्यक्ष हैं। तो इस तरह से A option is the right option. वर्तमान में दो हज़ार इक्कीस में न्यायमूर्ति अरुण कुमार मिश्रा इसके वर्तमान अध्यक्ष पर के पद पर आसीन हुए हैं। तो इस समय जो है कौन है? न्यायमूर्ति अरुण कुमार मिश्रा जी जो है वर्तमान में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, प्रश्न संख्या दो सौ चौंतीस, टू हंड्रेड थर्टी फोर। प्रश्न कहता है कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? ध्यान दीजिए, इसके पूर्व में हम लोगों ने देखा कि वर्तमान समय में अध्यक्ष कौन है, लेकिन यहां पर प्रश्न है कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के फर्स्ट प्रेसिडेंट कौन थे या प्रथम अध्यक्ष कौन थे, फर्स्ट चेयरपर्सन कौन थे। और आपके ऑप्शंस हैं ए न्यायमूर्ति अरुण कुमार मिश्रा, बी न्यायमूर्ति रंगनाथ मिश्रा, सी न्यायमूर्ति सीरियक जोसेफ एंड डी न्यायमूर्ति एच एल दत्तू। तो डियर स्टूडेंट्स, जो प्रथम अध्यक्ष थे वो कौन थे? मिश्रा नहीं, जोसेफ नहीं, दत्तू नहीं, बल्कि न्यायमूर्ति रंगनाथ मिश्रा जो हैं वे भारत के राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के प्रथम अध्यक्ष थे। तो इस तरह से B option is the right option, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के प्रथम अध्यक्ष न्यायमूर्ति रंगनाथ मिश्र थे। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, प्रश्न संख्या 235। प्रश्न है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में धर्म, मूल वंश, जात, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर विभेद का प्रतिषेध किया गया है? और आपके विकल्प हैं ए अनुच्छेद 14, बी अनुच्छेद 15, सी अनुच्छेद 16 या डी इनमें से कोई नहीं। तो डियर स्टूडेंट्स, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में धर्म, मूल वंश, जात, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर विभेद का प्रतिषेध है? तो किसमें है? 14 में नहीं है, 16 में नहीं, बल्कि किसमें है? अनुच्छेद 15 में है। सो here the article 15 या B option is the right option. आप में से जिन लोगों ने बी ऑप्शन चुना आपका आंसर सही है। भारतीय संविधान की का जो अनुच्छेद 15 है या आर्टिकल 15 है, वह कहता है कि धर्म, मूल वंश, जात, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर किसी भी प्रकार का कोई भी भेदभाव नहीं किया जाएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, प्रश्न संख्या 236। प्रश्न है, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग अपनी कार्यवाही का प्रकाशन कब करता है? कब अपनी रिपोर्ट देता है? वार्षिक रिपोर्ट देता है, एनुअल रिपोर्ट देता है, अर्धवार्षिक या हाफ ईयरली रिपोर्ट देता है, साप्ताहिक रिपोर्ट देता है या जो है वीकली देता है या मासिक रिपोर्ट या मंथली रिपोर्ट देता है। तो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग अपनी कार्यवाही का जो प्रकाशन करता है, जो रिपोर्ट देता है, वो क्या करता है? अर्धवार्षिक नहीं, मासिक नहीं, साप्ताहिक नहीं, बल्कि एनुअल रिपोर्ट देता है, वार्षिक रिपोर्ट देता है। So here the A option is the right option, annual report या वार्षिक रिपोर्ट। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, प्रश्न संख्या 237। प्रश्न है कि भारत के संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा अस्पृश्यता को समाप्त किया गया है? भारत के संविधान के किस आर्टिकल द्वारा, किस अनुच्छेद द्वारा अनटचेबिलिटी या अस्पृश्यता को समाप्त किया गया है? आपके विकल्प हैं ए अनुच्छेद 16, बी अनुच्छेद 17, सी अनुच्छेद 18 या डी अनुच्छेद 19। तो डियर स्टूडेंट्स, आपने पढ़ा भी होगा, अनटचेबिलिटी या अस्पृश्यता को समाप्त करने के लिए जो आर्टिकल है वो क्या है? 16 नहीं, 18 नहीं, 19 नहीं, बल्कि क्या आर्टिकल 17 है या अनुच्छेद 17 है। और अनुच्छेद 17 के तहत अस्पृश्यता का अंत कर दिया गया है। So here B option is the right option.
अस्पृश्यता का अंत भारतीय संविधान के अनुच्छेद 17 में है। इसे और मजबूत करने के लिए संसद ने अस्पृश्यता निवारण अधिनियम 1955 पारित किया और इसका नाम बदल करके नागरिक अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955 कर दिया गया। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, प्रश्न संख्या 238, क्वेश्चन नंबर 238। प्रश्न है, मानव अधिकार की संरक्षा के लिए लोगों को निम्न पर, निम्न पर पूर्ण रिपोर्ट, पूर्ण रिपोर्ट विश्वास है। ध्यान दीजिए, मानव अधिकार की संरक्षा के लिए लोगों को निम्न पर पूर्ण रूपेण विश्वास है। किस पर पूर्ण रूपेण विश्वास है, यह प्रश्न है। आपके ऑप्शंस हैं न्यायपालिका ए, बी राज्यसभा, सी लोकसभा या डी लोक अदालत। अर्थात मानव अधिकार की जो संरक्षा है उसके लिए लोग किस पर पूर्ण रूपेण से विश्वास करते हैं? न्यायपालिका पे करते हैं, राज्यसभा पे करते हैं, लोकसभा पे करते हैं या लोक अदालत पर करते हैं? तो डियर स्टूडेंट्स, मानवाधिकार के संरक्षण के लिए लोगों का जो पूर्ण रूपेण विश्वास है, न्यायपालिका नहीं, लोकसभा नहीं, राज्यसभा नहीं, बल्कि जो लोक अदालत है मानवाधिकार की उस पर की जाती है। So here D option is the right option. आयोग के समक्ष प्रत्येक कार्यवाही को भारतीय दंड संहिता 1860 का 45 की धारा 193 एंड धारा 228 के अर्थ में धारा 196 के प्रयोजनों के लिए न्यायिक कार्रवाई के समझा जाएगा और आयोग की दंड प्रक्रिया संहिता उन्नीस सौ तिहत्तर, उन्नीस सौ चौहत्तर का 2 की धारा एक सौ पंचानवे के अध्याय 26 के सभी प्रयोजनों के लिए सिविल न्यायालय समझा जाएगा। तो सिविल कोर्ट या सिविल न्यायालय या लोक अदालत की बात की जा गई है कि लोग जो है किस पर विश्वास रखेंगे या किस पर विश्वास करते हैं, सिविल कोर्ट या सिविल न्यायालय या लोक अदालत पर मानव अधिकारों की सुरक्षा के लिए, उसके संरक्षण के लिए। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, प्रश्न संख्या दो सौ उनतालीस, 239। प्रश्न है, कौन राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के सदस्य के रूप में नियुक्त नहीं हो सकता है? आपके विकल्प हैं ए डिस्ट्रिक्ट जो है कोर्ट का जो जज होता है या जिला या न्यायाधीश, बी है किसी उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायमूर्ति, सी है मानवाधिकार के क्षेत्र में विशेषज्ञता रखने वाले प्रख्यात विद्वान और डी है सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश या न्यायमूर्ति। तो डियर स्टूडेंट्स, सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश या न्यायमूर्ति जो है ये तो हो ही सकता है। रही बात <clears throat> मानवाधिकार मानवाधिकार के क्षेत्र में विशेषता, विशेषज्ञता रखने वाले प्रख्यात विद्वान तो ये भी होते हैं, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश या न्यायमूर्ति भी होते हैं, किसी उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायमूर्ति भी होता है, लेकिन जो जिला न्यायाधीश है वो नहीं होता है। तो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के सदस्य के रूप में नियुक्त नहीं हो सकता कौन? जिला न्यायाधीश नहीं हो सकता है। So here the A option is the right option. जो ए ऑप्शन है वो सही है। आयोग जो बनता है, जो मानवाधिकार आयोग बनता है, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग, उसमें एक अध्यक्ष होता है। अध्यक्ष कौन हो सकता है? जो उच्चतम न्यायालय का मुख्य न्यायमूर्ति रहा हो। एक सदस्य है जो उच्चतम न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश रहा है या रहा हो या है।
एक सदस्य है जो किसी एक उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायमूर्ति रहा हो या है। दो ऐसे सदस्य होते हैं जो ऐसे व्यक्तियों में से नियुक्त किए जाते हैं जिन्हें मानवाधिकार से संबंधित विषयों का ज्ञान है या व्यवहारिक अनुभव है। तो इस तरह से देखा जाए तो उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायमूर्ति हो सकते हैं, मानवाधिकार क्षेत्र की विशेषज्ञता रखने वाले विद्वान हो सकते हैं और सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश या न्यायमूर्ति हो सकता है, लेकिन जिला न्यायाधीश का न्यायमूर्ति नहीं हो सकता है। इसलिए यहाँ पे ए ऑप्शन जो है वो राइट ऑप्शन है या सही उत्तर है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, प्रश्न संख्या 240, क्वेश्चन नंबर 240। प्रश्न है कि जीवन एवं व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अधिकार दिया गया है, किस आर्टिकल में दिया गया है? और आपके ऑप्शंस हैं अनुच्छेद 21 के अंतर्गत, बी अनुच्छेद 14 के अंतर्गत, सी अनुच्छेद 19 के अंतर्गत या डी अनुच्छेद 20 के अंतर्गत। तो डियर स्टूडेंट्स, जीवन एवं व्यक्तिगत स्वतंत्रता का जो अधिकार है वो 14 नहीं, 20 नहीं, 19 नहीं, बल्कि किसमें दिया गया है? अनुच्छेद 21 के अंतर्गत दिया गया। आर्टिकल 21 जो है वह जीवन एवं व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अधिकार से संबंधित है। So here the A option is the right option. भारतीय संविधान का अनुच्छेद 21 संविधान के मौलिक अधिकार का एक हिस्सा है, जिसमें यह कहा गया है कि भारत में कानून द्वारा स्थापित किसी भी प्रक्रिया के अलावा कोई भी व्यक्ति किसी अन्य व्यक्ति को उसके जीवित रहने के अधिकार और उसकी निजी स्वतंत्रता के अधिकार से उसको वंचित नहीं कर सकता है। तो इस तरह से अनुच्छेद 21 जो है, आर्टिकल 21 जो है, यह जीवन एवं व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अधिकार से संबंधित है। तो इस तरह से डियर स्टूडेंट्स, हम सभी लोगों ने आपका जो अनिवार्य प्रश्न पत्र है मानवाधिकार, राष्ट्र गौरव और पर्यावरण, उससे संबंधित 20 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में चर्चा किया, अभ्यास किया इस वीडियो में, इस कक्षा में। अन्य 20 प्रश्नों के साथ हम सभी लोग जल्दी मिलेंगे अगली क्लास में, अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching, thanks to all of you. Please like, share and comment on the video. Dear students, आप इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस वीडियो को अधिक से अधिक अपने फ्रेंड सर्किल में, दोस्तों के साथ, मित्रों के साथ शेयर कीजिए, जिससे कि वे भी इस वीडियो का लाभ उठा सकें। और साथ ही साथ आप इस वीडियो पे कमेंट्स कर सकते हैं। कमेंट्स के द्वारा यदि आपका कोई बहुमूल्य सुझाव है या कोई प्रश्न है या कोई समस्या है तो आप हमसे शेयर कीजिए। हम आपके प्रश्नों का उत्तर देने का प्रयास करेंगे, आपकी समस्याओं का समाधान करने का प्रयास करेंगे और साथ ही साथ जो भी आपके बहुमूल्य सुझाव आएंगे उन सुझावों पर अनुपालन भी करने का प्रयास करेंगे। So please like, share and comment on the video. Also subscribe the channel. और आप सभी में से जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, कृपया आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आप अपने कोर्स से रिलेटेड सभी एजुकेशनल वीडियोज को आसानी से प्लेलिस्ट में जाकर के सर्च कर पाएँ, ढूंढ पाएँ। इसके लिए जरूरी है कि आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ जहां पर सब्सक्राइब लिखा है उसके बगल में एक घंटे का आकार है, बेल का आइकन, उसको प्रेस कीजिए। उसको दबाने पर कुछ ऑप्शंस आते हैं, उसमें से आप ऑल के ऑप्शन को सेलेक्ट कर लीजिए। इससे यह होगा कि आपके कोर्स से रिलेटेड जितने भी नए एजुकेशनल वीडियोज आएंगी उसकी नोटिफिकेशन, उसकी सूचना आपको समय से मिल जाएगी और आपका कोई भी वीडियो मिस नहीं होगा। तो thanks for watching, thanks to all of you. जल्द ही मिलते हैं हम सभी लोग अगली कक्षा में, अगले वीडियोज में अन्य 20 प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।